नमस्कार दोस्तों, Rochak jankari में आपका स्वागत है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कि कुछ लोगों के पैर में काले रंग का एक धागा बंधा हुआ होता है। इसमें सभी लोग शामिल होते हैं, चाहे लड़के हों या लड़कियां। कहा जाता है कि पैर में काला धागा बांधना परंपरा कोई आज की नहीं है, बल्कि काफ़ी प्राचीन है। कुछ घरों में जैसे कोई बच्चे का जन्म होता है, उसके कुछ समय बाद ही उसके पैर पर काला धागा बांध दिया जाता है। लेकिन आज के समय में अगर किसी से ये पूछा जाता है कि पैर में काला धागा क्यों बांधा जाता है, तो अधिकतर लोगों के पास इसका आंसर नहीं होता है। यानी ज़्यादातर लोगों में ये शौकिया तौर पर पहना जाता है। इतना ही नहीं, बल्कि इसे एक तरह का फैशन ट्रेंड समझकर देखा देखी में कुछ लोग तो अलग अलग तरह के डिज़ाइन और का धागा बनाकर भी पहन लेते हैं। अब सवाल ये उठता है कि आखिर पैर में धागा बांधने के पीछे का असल कारण है क्या? तो चलिए आज हम आपको इस बारे में जानकारी देते हैं कि इसके पहनने का असल कारण क्या है। धर्मशास्त्रों के अनुसार काले धागे का महत्व मानव जीवन में बहुत ज़्यादा है। इसमें बताया गया है कि अगर कोई व्यक्ति मंगलवार के दिन अपने दाहिने पैर में काला धागा बांधता है तो इसके शुभ प्रभाव से घर में लक्ष्मी का आगमन होता है और सदैव उस घर में देवी लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। इसके अलावा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जिस किसी के घर में धन संबंधी कोई समस्या हो तो उसे प्रत्येक मंगलवार के दिन दाएं पैर में काला बांधना लाभदायक साबित होता है। अगर किसी व्यक्ति के पेट में बहुत दर्द रहता है तो कि उसे बर्दाश्त करना भी मुश्किल हो जाता है, ऐसी परिस्थिति में काले धागे को अपने पैरों के अंगूठे में बांधें, इससे आपको दर्द से मुक्ति मिल जाएगी। अगर किसी के पैरों में चोट लगी हो और कई दिनों तक ठीक नहीं हो रही हो, ऐसे में पैर में काला धागा बांधने से जल्दी आराम मिलता है। इसके अलावा कहा जाता है काला धागा हर बुरी नज़र से बचाकर रखता है। तो दोस्तों, मैंने आज ये आपको छोटी सी जानकारी दी है काला धागा बांधने के फ़ायदों की। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक बार सब्सक्राइब और लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाना भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।